Hello friends, welcome to exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 6 मार्च का करंट अफेयर देखेंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला question, Hurun global rich list 2021 के 10वें संस्करण में किसे दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति बताया गया है? एलन मस्क को। ये स्पेस एक्स और टेस्ला के सीईओ हैं। 1 मार्च 2021 को chief of integrated staff to chairman chiefs of staff committee के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया? अतुल कुमार जैन। तो ये एकीकृत रक्षा कर्मचारियों के प्रमुख बनाए गए हैं। हाल ही में किस राज्य के राज्यपाल ने निजी क्षेत्र की नौकरियों में स्थानीय लोगों के लिए 75% आरक्षण वाले विधेयक को मंजूरी दे दी है? हरियाणा के राज्यपाल ने। और बता दें कि निजी क्षेत्र की नौकरियों में स्थानीय लोगों के लिए 75% आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। 2019 में आंध्र प्रदेश ने यह कदम उठाया था। हाल ही में A I B A champion veteran समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? मैरी कॉम को, ये मणिपुर की हैं। भारत ने 2 मार्च 2021 को किस देश को ब्रह्मोस मिसाइल सहित अन्य रक्षा उपकरणों की आपूर्ति के लिए क्रियान्वयन क्रिया पर हस्ताक्षर किया? फिलीपींस के साथ। हाल ही में किस राज्य ने देश की पहली engineering research and development policy launch की है? कर्नाटक ने। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में युवराज सिंह के बाद लगातार छः गेंद पर छः छक्के जड़ने वाले विश्व के दूसरे खिलाड़ी कौन बने हैं? किरण पोलार्ड हैं, वेस्ट इंडीज के क्रिकेटर हैं। आईपीएल भी खेलते हैं मुंबई इंडियंस की तरफ से। और हाल ही में इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है श्रीलंका के खिलाफ। ठीक है, रिकॉर्ड नहीं बोलेंगे लेकिन इन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है श्रीलंका के खिलाफ। 4 मार्च 2021 को किस मंत्रालय ने ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 जारी किया? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने। इस इंडेक्स के अनुसार 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में पहला स्थान प्राप्त किया है बेंगलुरु ने। वहीं 10 लाख से कम आबादी वाले शहरों में पहला स्थान प्राप्त किया है शिमला ने। नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिलों की सूची में किस जिला को पहला स्थान मिला? नवादा जिला को, ये बिहार का एक जिला है। महाराष्ट्र के किस रेलवे स्टेशन को राज्य के प्रथम ग्रीन स्टेशन का अवार्ड मिला है? छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन को, जो कि मुंबई में है। तो अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, किस देश के संरक्षणवादियों ने दुनिया के पहले प्लेटिपस अभयारण्य के निर्माण की घोषणा की है? प्लेटिपस एक जानवर का नाम है, तो दुनिया का पहला प्लेटिपस अभयारण्य स्थापित किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया में। ऑप्शन सी राइट आंसर है। तो ये एक ऐसा जानवर है जो कि विलुप्त होने के कगार पर है, तो इसके प्रजनन और पुनर्वास को बढ़ावा देकर इसे संरक्षण प्रदान करने के लिए दुनिया का पहला अभयारण्य स्थापित किया जाएगा। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। यह प्लेटिपस अभयारण्य होगा।
इस जानवर के बारे में जान लीजिए। इस जानवर का जो मुंह है बत्तख के जैसा दिखता है, इसलिए इसे बत्तख मुंही प्लेटिपस कहा जाता है, ठीक है। तो ये एक स्तनपायी जानवर है जो कि अंडे देता है और अपने बच्चों को स्तनपान कराता है। आमतौर पर ऐसे जानवर जो अंडे देते हैं उन्हें स्तनपायी श्रेणी में नहीं रखा जाता है, लेकिन ये एक ऐसा जानवर है जो कि अंडे देता है और ये अपने बच्चों को स्तनपान कराता है, इसलिए इसे स्तनपायी की श्रेणी में रखा गया है। स्तनपायी जानवर और भी हैं, जैसे कि चमगादड़ है, डॉल्फिन है, व्हेल है, तो ये सारे के सारे बच्चे देते हैं, लेकिन ये जानवर प्लेटिपस अंडा देता है। तो ये जानवर मुख्य रूप से पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम है ऑर्निथोरिंकस एनाटाइनस, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो इसकी राजधानी है कैनबरा। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। संसद का नाम है फेडरल पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है डॉलर। तीन मार्च को डिजिटल मीडिया इंडिया 2021 में champion publisher of the year 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो 2020 के लिए champion publisher of the year से सम्मानित किया गया है द हिंदू ग्रुप को। ऑप्शन ए राइट आंसर है। डिजिटल मीडिया में किए गए उत्कृष्ट कार्य के लिए द हिंदू ग्रुप को ये पुरस्कार दिया गया है। तो हाल ही में जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में स्थित वैन इफ्रा यानी world association of news publisher के South Asian digital media awards में द हिंदू ग्रुप ने दो गोल्ड मेडल और दो सिल्वर मेडल जीते, जिसका नाम रखा गया है champion publisher of the year. तो हाल ही में ये पुरस्कार प्रदान किया गया डिजिटल इंडिया मीडिया में, ठीक है, वर्चुअली तरीके से ये पुरस्कार प्रदान किया गया। द हिंदू ग्रुप की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1878 में। मुख्यालय चेन्नई में है। वर्तमान में इसके एडिटर इन चीफ हैं नरसिम्हन रवि यानी N Ravi. QS world university ranking 2021 में किसे पहला स्थान मिला है? तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग जारी की गई है, इसमें पहले स्थान पर है मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान यानी एमआईटी, जो कि अमेरिका में है। और इस तरह से एमआईटी लगातार नौवें साल इस रैंकिंग में पहला स्थान बनाया हुआ है, ठीक है। इस रैंकिंग में दूसरे स्थान पर है स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय, अमेरिका में ही है। तीसरे स्थान पर है हार्वर्ड विश्वविद्यालय। हार्वर्ड विश्वविद्यालय के बारे में बात करें तो ध्यान रखिए ये अमेरिका के मैसाचुसेट्स के कैम्ब्रिज में है और एक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है जो कि यूनाइटेड किंगडम के इंग्लैंड के कैम्ब्रिज में है। तो दो जगह है कैम्ब्रिज, एक अमेरिका में है और एक यूनाइटेड किंगडम में है। तो कभी-कभार ऐसा होता है कि लोग मिस्टेक से हार्वर्ड विश्वविद्यालय को कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय बोल देते हैं, हालांकि कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय अलग है जो कि यूनाइटेड किंगडम में है, ठीक है, और हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में है। चौथे स्थान पर है इस रैंकिंग में कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी।
और इस रैंकिंग की जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसे हम जान लेते हैं। इस रैंकिंग का ये ग्यारहवां संस्करण है जिसे 4 मार्च 2021 को जारी किया गया। इसमें भारत का आईआईटी बॉम्बे एक सौ बहत्तरवें स्थान पर है। ध्यान रखिए, इस यूनिवर्सिटी रैंकिंग में टॉप हंड्रेड में भारत के एक भी संस्थान यानी यूनिवर्सिटी नहीं है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एक सौ, बेंगलुरु में है, एक सौ पचासवें स्थान पर है। आईआईटी दिल्ली एक सौ तिरानवेवें स्थान पर है। वहीं सिर्फ इंजीनियरिंग कॉलेजों की रैंकिंग की बात करें तो इसमें आईआईटी बॉम्बे उनचासवें, आईआईटी दिल्ली चौवनवें और आईआईटी मद्रास चौरानवें स्थान पर है। ठीक है, और इंजीनियरिंग कॉलेजों में भी एमआईटी पहला स्थान बनाया हुआ है। वहीं क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी 2021 की सब्जेक्ट रैंकिंग की बात करें तो इसमें टॉप हंड्रेड में भारत के बारह संस्थान हैं। ठीक है, और इसमें आईआईटी मद्रास पहले स्थान पर है, आईआईटी बॉम्बे दूसरे और आईआईटी खड़गपुर तीसरे स्थान पर है। क्यूएस की बात करें तो इसका मतलब होता है क्वाक रेलेली साइमंड्स। तो ये एक विश्व लेवल पे शिक्षा क्षेत्र में लंदन स्थित विश्व की अग्रणी सेवा और एनालिटिक्स कंपनी है। तो ये कहाँ पर है? लंदन में है। इसकी शुरुआत की गई थी 2004 में। एडिटर और हेड ऑफ रिसर्च हैं बेन सोर्टर। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने भारत द्वारा प्रस्तावित किस वर्ष को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है? तो मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है 2023 को। ऑप्शन बी राइट आंसर है। किस देश ने प्रस्ताव दिया था इसके लिए? भारत ने। और भारत के इस प्रस्ताव को 70 से अधिक देशों ने समर्थन किया था। तो एक सौ तिरानवे सदस्यीय संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसकी मंजूरी दे दी है। यानी 2023 को मोटे अनाज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है। मोटा अनाज क्या होता है वो जान लीजिए। तो मोटे अनाजों में ज्वार, बाजरा, जौ या कोदी और रागी आते हैं। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र महासभा की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी 1945 में। मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। अध्यक्ष हैं इसके वोल्कान बोजकिर। वहीं संयुक्त राष्ट्र के महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरेस। डीन एल्गर किस क्रिकेट टीम के नए टेस्ट कप्तान बनाए गए हैं? तो डीन एल्गर जो हैं ये साउथ अफ्रीकी क्रिकेट टीम के नए टेस्ट कप्तान बनाए गए हैं। तो हाल ही में साउथ अफ्रीका क्रिकेट टीम के नए कप्तानों की नियुक्ति की गई है। डीन एल्गर टेस्ट कप्तान बने हैं। वहीं टेम्बा बाउमा जो हैं ये साउथ अफ्रीका क्रिकेट टीम के नए ओडीआई यानी एक दिवसीय और टी ट्वेंटी कप्तान बनाए गए हैं। और साउथ अफ्रीका के क्रिकेट टीम के कोच कौन है वर्तमान में? मार्क बाउचर हैं। आपको बता दें कि साउथ अफ्रीका के ही खिलाड़ी हैं फाफ डू प्लेसिस। उन्होंने हाल ही में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। साउथ अफ्रीका की बात करें तो इसके राजधानी है केप टाउन, जो कि लेजिस्लेटिव कैपिटल है। तीन कैपिटल है साउथ अफ्रीका की, Cape Town legislative capital, Pretoria executive और ब्लूमफोंटेन जुडिशियल कैपिटल है। यहाँ के राष्ट्रपति हैं सिरिल रामाफोसा। संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है साउथ अफ्रीकन रैंड। नेक्स्ट, 4 मार्च को किस दिवस के साथ मैरीटाइम इंडिया समिट 2021 का समापन किया गया? तो 2 से 4 मार्च के बीच में वर्चुअली तरीके से मैरीटाइम इंडिया समिट का आयोजन किया गया था और 4 मार्च को इसे चाबहार दिवस मनाकर समाप्त किया गया। ऑप्शन ए राइट आंसर है। चाबहार बंदरगाह ईरान में है और भारत के सहयोग से इसे बनाया गया है, ठीक है। तो इसी दिवस के साथ जो है इस सम्मेलन का समापन किया गया। समुद्री क्षेत्रों और बंदरगाहों के विकास पर फोकस था ये सम्मेलन, तो हाल ही में इसका आयोजन किया गया। और 2 मार्च को इसका उद्घाटन किसने किया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और इस सम्मेलन का ये दूसरा संस्करण था, ध्यान में रखिएगा। कौन सा संस्करण था? दूसरा संस्करण था। पहले संस्करण का आयोजन 2016 में किया गया था। और इस बार के सम्मेलन का विषय था भारतीय समुद्री क्षेत्र में व्यापार के संभावित अवसरों की खोज करना और आत्मनिर्भर भारत बनाना। इंग्लिश में भी है, देख लीजिए। और इस सम्मेलन का उद्योग भागीदार था भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ यानी फिक्की। हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने पुष्प उत्पादन मिशन लॉन्च किया है? तो फ्लोरिकल्चर मिशन लॉन्च किया गया है भारत में। इसे लॉन्च किए हैं केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन जो हैं ये केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं। इनके पास दो और मंत्रालय हैं, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और एक और मंत्रालय है केंद्रीय भूविज्ञान मंत्रालय। तो हाल ही में इन्होंने पुष्प उत्पादन मिशन लॉन्च किया है। आपको बता दें कि भारत जो है सालाना फूलों के आयात पर लगभग 1200 मिलियन डॉलर खर्च करता है। तो इसी आयात को कम करने और भारत में ही फूलों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए इस मिशन को लॉन्च किया गया है, ठीक है। इसे लॉन्च किए हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, लेकिन इस मिशन को किसने शुरू किया है? सी एस I R ने, यानी वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने इस मिशन को शुरू किया है। तो फूलों की खेती का बढ़ावा देने के उद्देश्य से शुरू इस मिशन को वर्तमान में भारत के 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लागू किया गया है। और बता दें कि केंद्र सरकार ने 2024 तक फूल व्यापार के टर्नओवर को 47,200 करोड़ रुपए तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2021 के अनुसार खाने योग्य उपलब्ध भोजन का लगभग कितना प्रतिशत भोजन फेंक दिया जाता है? तो हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने फूड वेस्ट इंडेक्स रिपोर्ट जारी किया है। इस रिपोर्ट के अनुसार जो खाने योग्य उपलब्ध भोजन होता है सालाना रूप से लगभग 17% भोजन फेंक दिया जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। इस रिपोर्ट में और भी बातें बताई गई हैं, जैसे कि इस रिपोर्ट के अनुसार दुकानों, घरों और रेस्तरां को मिलाकर 2019 में लगभग 930 मिलियन टन से अधिक भोजन को फेंक दिया गया। और यहाँ पे आप सभी को बता दें कि एक रिपोर्ट के मुताबिक हर साल 90 लाख लोगों की मृत्यु जो है भूखमरी से हो जाती है। तो एक तरफ जो है इतना खाने योग्य भोजन को वेस्ट किया जाता है और एक तरफ जो है कई लाख लोग ऐसे हैं जो भूखमरी से मारे जाते हैं।
संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की बात करें तो एंटोनियो गुटेरेस हैं संयुक्त राष्ट्र के महासचिव। इन्होंने हाल ही में भारतीय अर्थशास्त्री लिगिया नोरोन्हा को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के न्यूयॉर्क कार्यालय का सहायक महासचिव और प्रमुख नियुक्त किया है। वैसे यूएनईपी का मुख्यालय नैरोबी में है। यूएनईपी का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। स्थापना हुई थी 5 जून 1972 को। इसके कार्यकारी निदेशक हैं यानी प्रमुख हैं इंगेर एंडरसन। भारतीय सेना ने उत्तरी कश्मीर में किस नाम से अपनी तरह का पहला रेडियो स्टेशन शुरू किया है? तो हाल ही में इंडियन आर्मी ने उत्तरी कश्मीर में एक रेडियो स्टेशन लॉन्च किया है। इसका नाम है radio Chinar. Option B right answer है। और इस रेडियो स्टेशन का टैगलाइन है हर दिल की धड़कन। ठीक है, कुछ दिन पहले ही भारतीय सेना ने एक एप्लीकेशन लॉन्च किया था, साई ऐप। व्हाट्सएप के जैसा ही है, भारतीय सेना के जवानों के लिए इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था। क्या नाम है इसका? साई। भारतीय सेना की बात करें तो स्थापना हुई थी 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में। मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में भारतीय सेना के चीफ हैं मनोज मुकुंद नरवणे, अट्ठाईसवें चीफ हैं। Vice chief of army staff हैं चंडी प्रसाद मोहंती, जो कि कुछ दिन पहले ही नियुक्त हुए हैं। Deputy chief of army staff बनाए गए हैं शांतनु दयाल, इनकी भी नियुक्ति हाल ही में की गई है। उप प्रमुख रणनीति बने हैं परमजीत सिंह, यह नया पद सृजित किया गया है भारतीय सेना में, याद रखिएगा, और इसके लिए नियुक्त हुए हैं परमजीत सिंह। भारत के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं बिपिन रावत। टैगलाइन है इंडियन आर्मी का स्वयं से पहले सेवा यानी सर्विस बिफोर सेल्फ। 2 मार्च 2021 को पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के सचिव तरुण कपूर ने किस देश की राजधानी में इंडिया एनर्जी ऑफिस का उद्घाटन किया है? तो हाल ही में रूस की राजधानी मॉस्को में भारत ऊर्जा कार्यालय यानी इंडिया एनर्जी ऑफिस का उद्घाटन किया गया है। इसका उद्घाटन किसने किया? केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के सचिव हैं तरुण कपूर, इन्होंने इसका उद्घाटन किया। और इस मंत्रालय के मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है। तो भारत और रूस के बीच ऊर्जा साझेदारी को और अधिक मजबूत करने के उद्देश्य से इस कार्यालय को खोला गया है। और इस कार्यालय को 5 भारतीय ऊर्जा कंपनियों ने मिलकर स्थापित किया है। ये कंपनियां हैं oil India limited, ONGC, GAIL India limited, Indian oil corporation limited और इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड। रूस की बात करें तो रूस की राजधानी है मॉस्को। यहाँ के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, प्रधानमंत्री हैं मिखाइल मिशुस्टिन, संसद का नाम है ड्यूमा और मुद्रा का नाम है रूबल। तो फ्रेंड्स, यह था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, बाकू किस देश की राजधानी है? तो बाकू अजरबैजान की राजधानी है। ऑप्शन ए राइट आंसर था। दूसरा क्वेश्चन था, चीन भारत के कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से अपनी सीमा रेखा शेयर करता है? बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर गलत दिया था। इसका राइट आंसर था ऑप्शन ए, भारत से चीन की जो सीमा रेखा टच करती है तो चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश लगते हैं। राज्यों में हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश में लद्दाख से चीन की सीमा लगती है, ठीक है। तो अब चलिए आज का पहला क्विज है, एक एंगस्ट्रॉम कितने मीटर के बराबर होता है? दूसरा क्वेश्चन है, तेल का एक बैरल लगभग किसके बराबर है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।